नमस्कार। घर परिवार में लड़ाई हो, जब अपनों में लड़ाई हो तो अपनों को कैसे शांत करें? कभी-कभी बड़ी विचित्र स्थिति हो जाती है। अपने परिवार में लड़ाई हो रही है, दो दो भाइयों के बीच में लड़ाई हो रही है, दो बहनों के बीच में लड़ाई हो रही है, दो रिश्तेदारों के बीच में लड़ाई हो रही है। तो जब परिवार के बीच में लड़ाई हो तो अपने परिवार के लोगों को कैसे शांत करें? यह सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है लोगों के बीच में कि यार जब अपन दूसरों के साथ में लड़ाई होती है तो चलो ठीक है कैसे भी करके कर लेते हैं, लेकिन जब परिवार में लड़ाई हो, क्योंकि जब परिवार में लड़ाई होती है ना तो आगे इन फ्यूचर में वापस परिवार साथ में नहीं बैठ सकता, इतनी भयंकर लड़ाई हो जाती है। तो जब भयंकर लड़ाई को बचाने के लिए क्या करें? दोनों अपने होते हैं, उन दोनों को कैसे समझाएं, दोनों को नजरियों को कैसे समझाएं? जब परिवार के बीच में लड़ाई हो तो कैसे शांत करें? क्योंकि शांत करना जरूरी है, क्योंकि परिवार तो परिवार है, आज नहीं तो कल वापस परिवार साथ बैठेगा, वापस दो भाई साथ मिलेंगे, वापस दो रिश्तेदार साथ मिलेंगे, क्योंकि परिवार तो परिवार होता है। लेकिन जब परिवार के बीच में लड़ाई हो तो अपने परिवार वालों को कैसे समझाएं, ये देखिए आप। जब दो परिवार वाले लड़ रहे हो तो सबसे पहले आप ऐसा करना कि गुस्से में बात ना करें, शांति में दोनों को समझाएं। जब दोनों गुस्से में लड़ाई करो और आप भी गुस्से में आकर आप भी हर किसी को कुछ कुछ कह रहे हो और ऐसे करो वैसे करो, नहीं, आप उन दोनों को पहले शांत करें। दोनों को एक जो भी लड़ रहा है उनको शांति से बैठाएं और बात सुने कि आखिर वो क्या किस कारण से लड़े। शांति से बात करें, गुस्से में बात मत करें। वो पहले ही गुस्से में लड़ रहे हैं और आप जाओगे और गुस्से में बात करोगे उनसे, तुमने ऐसे कर दिया वैसे कर दिया, और आप गुस्सा करोगे तो क्या होगा, और आग ज्यादा लगेगी और ज्यादा एक दूसरे से लड़ाई करेंगे। इसलिए गुस्से में बात ना करें, शांति में बात करें, नजरिया समझने की कोशिश करें, देखें कि लड़ाई किस बात से हुई और कौन किस जगह गलत है। जो गलत है उसको बोलो कि यार आप गलत हो, प्यार से उनको समझाएं आप गलत है, गलत का साथ ना दें। अगर आप गलत का साथ दोगे तो शॉर्ट टाइम के लिए वो आपसे खुश हो जाएगा, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए तो वो परिवार का मेंबर आपसे नाराज रहेगा। नजरिया समझे दोनों का कि कौन किस जगह गलत है और कौन किस जगह सही है। जो सही है उनका साथ दे और जो गलत है उनको प्यार से समझाएं। यह नहीं कि जो गलत है उसको भी आप मार रहे हो और हर तरफ गाली गलौज और हर तरफ आप गुस्से से उससे बात करो, ऐसे नहीं। जो गलत है उसको प्यार से समझाएं कि नहीं यार तेरे को ये नहीं करना चाहिए, तू इस जगह गलत है, तेरे को सही समझना चाहिए, अपन परिवार के लोग हैं, आज नहीं तो कल अपन वापस साथ में बैठेंगे, अगर अपन ऐसा करेंगे तो लोग क्या कहेंगे। उसको प्यार से समझाएं, दोनों का नजरिया समझने की कोशिश करें। गाली गलौज से कभी बात मत करें। जब परिवार में लड़ाई हो रही हो ना तो सबसे पहले ध्यान रखना, गाली गलौज से बात मत करना, क्योंकि जब परिवार में आपकी लड़ाई शांत हो जाएगी लेकिन जो गाली वाले वर्ड है ना उस सामने वाले आपके परिवार के व्यक्ति के दिल में चुभ जाएंगे। मां बहन की गालियां, बहन बेटी की गालियां अगर आप निकालोगे व्यक्ति ध्यान रखना, व्यक्ति हाथ से लड़ाई करता है वो भूल जाता है, लेकिन जो मां बहन की गालियां होती है ना, वो जिंदगी भर याद रखता है। इसलिए जब भी परिवार में लड़ाई हो तो गाली का प्रयोग मत करें। हाँ, गुस्से में बात करें और थोड़ा बहुत आप एग्रेसिव बोल रहे, लेकिन गाली कभी अपने मुंह से ना निकालें। अगर गाली निकालोगे आप तो गाली वाले वर्ड दिल पे वार करते हैं, दिल को घाव देते हैं और वो इंसान हमेशा याद रखता है। इसलिए जब भी परिवार में लड़ाई हो, जब भी हो तो गाली का प्रयोग मत करना। गलत फहमी दूर करें। ध्यान रखना, कभी-कभी लड़ाई होती ना परिवार के बीच में, गलत फहमी की वजह से हो जाती है, उनको पता ही नहीं होता और उनको लगता है उसने मेरे साथ ऐसा कर दिया। नहीं, अगर आपको किसी भी बात को लेकर अगर कंफ्यूजन है तो आमने सामने बैठकर बात करें, दूसरे व्यक्ति की बातों में सिखावे में ना आए। कभी-कभी क्या होता है कि किसी का अच्छा परिवार चल रहा होता तो आसपास पड़ोसी और भाई बंध और उनको अगर अच्छा नहीं लगता तो वो भड़काते हैं एक सदस्य को और फिर लड़ाई हो जाती है। तो अगर आपका भाई, आपकी बहन अगर आपको गलत समझ रहे हैं तो उनके गलतफहमी दूर करिए, उनको समझाइए, आमने सामने बैठकर बात करें कि यार अपन किस वक्त और किस जगह गलत है। अगर गलत है तो उस बात को दूर करिए और अपनी गलतफहमी दूर करिए, अपनी परेशानी साझा करें। अगर आपको एक बार ध्यान रखना, अगर आपके परिवार में किसी सदस्य को लेकर आपको परेशानी है, अगर किसी सदस्य को लेकर आपको ट्रबल, आपको लगता है कि यार वो ये गलत कर रहा है, उसको ये नहीं करना चाहिए, तो अपनी परेशानी उससे बताएं। उसको कहे कि यार देख तू ये गलत कर रहा है, तू ये मत कर, तेरे कारण मेरे को ये प्रॉब्लम हो रही है। अपनी परेशानी साझा करें। अगर आप अपनी परेशानी साझा नहीं करोगे, अगर आप अपनी परेशानी परिवार में नहीं बताओगे तो आपके अंदर ही अंदर घुटन होगी और वो घुटन एक दिन बहुत भयंकर रूप में बाहर आएगी और वो जब भयंकर रूप में बाहर आती है ना, उसे कोई कंट्रोल नहीं कर पाता। तो आपके परिवार के अंदर कोई भी प्रॉब्लम है, कोई भी आपको ऐसा लगता है कि यार मुझे ये प्रॉब्लम है, तो अपने परिवार से साझा करें। तो अपने परिवार में जब भी कोई लड़ाई झगड़ा हो तो इस तरीके से शांत करें, इस तरीके से लड़ाई झगड़ा होने से बचाएं, क्योंकि परिवार तो परिवार होता है, आज नहीं तो कल परिवार वापस साथ में बैठता है। तो जब भी परिवार में लड़ाई झगड़े हो तो इस तरह से आप शांत कर सकते हैं।